दोस्तों, बुक चल रही है श्री बालाजी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, चैप्टर है alcohol ether एंड epoxide. हम आज क्वेश्चन नंबर वन और उससे आगे चलेंगे करेंगे। तो देखते हैं श्री बालाजी alcohol ether और epoxide का question number one. Question number one को देखते हैं दोस्तों। चैप्टर है alcohol ether एंड epoxide, ये चैप्टर है, बुक है श्री बालाजी। चलिए question number one, description box में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। आपको link of book in description box, description box में बुक का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर वन चेक करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर वन में ये आपको रिंग गिवन है, यहां पर OH है और यहां पर आपको दोस्तों फाइव मेंबर रिंग गिवन है। अब ये क्वेश्चन कहता क्या है? ये कहता है कि जो H two S O four से अगर हम इसकी रिएक्शन कराते हैं तो इस H two S O four की रिएक्शन में Rearrangement किस तरीके से होगा ये आपको बताना है। कहां से Rearrangement होगा, किस तरीके से Rearrangement होगा, ये आपको बताना है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, कहीं से कहीं तक कोई टफ नहीं है, डिफिकल्टी लेवल इसका बहुत कम है। H plus ले लो, H S O four minus ले लो, ये dissociation of H two S O four हो गया। अब दोस्तों जो ये H plus है, इस H plus को क्या चाहिए? इस H plus plus को लोन पेयर चाहिए। तो ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, ये ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, यहां पर आ गया। और मेरे दोस्तों अब ये क्या बन करके तैयार हो गया, कुछ इस तरीके से ये बन करके तैयार हो गया। ये H plus है। यहां पर दोस्तों ये फाइव मेंबर रिंग आ गई, ये फाइव मेंबर रिंग आ गई। अब ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज, ऑक्सीजन पर प्लस चार्ज, ये बड़ी बात है। ऑक्सीजन की electronegativity, electronegativity of oxygen three point five होती है। अब ये highly electronegative, second highly electronegative अगर कोई है तो वो ऑक्सीजन ही है। ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज अच्छी बात नहीं है। तो उस केस में ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन हैं, ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन हैं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन, ये बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन ये यहां चले गए और ये वाटर की तरह से निकल गया।
ये वाटर की तरह से निकल गया। तो दोस्तों अगर ये वाटर की तरह यहां से निकल गया तो यहां पर प्लस चार्ज डेवलप हो गया और उस केस के बाद यहां पर ये रिंग डेवलप हो गई। दोस्तों यहां पर ये वाटर का रिमूवल हुआ है, ये आपका रिमूवल ऑफ वाटर हो गया, जहां कहीं कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। दोस्तों अब जरा देखो, इस पॉजिटिव चार्ज का मतलब है सेक्सटेट, और सेक्सटेट तो अभिशाप होता है, ये अभिशाप है, भगवान का अभिशाप है, सेक्सटेट नहीं होना चाहिए। तो जैसे ही यहां सेक्सटेट होगा, इसका पड़ोसी दौड़ पड़ेगा, अपने पड़ोसी को बचाने के लिए ये दौड़ेगा। तो ये वन और ये टू और ये थ्री, ये जो पड़ोसी है अपने इलेक्ट्रॉन को लेकर के इसके पास दौड़ पड़ेगा, इसके पास दौड़ पड़ेगा। दूसरी बात यह है, देखो ये फाइव मेंबर रिंग है और जो फाइव मेंबर रिंग होती है दोस्तों वो कम स्टेबल होती है, और अगर वो कम स्टेबल है तो ये सिक्स मेंबर रिंग में बदलने की कोशिश करेगा। ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां पर चले जाएंगे। तो ऐसी कंडीशन में फिर दोबारा देख लीजिएगा, मैं रेड पेन इस्तेमाल कर लेता हूं। ये ये सिस्टम है, वन टू के बीच में जो कुछ हो रहा है हो रहा है, पड़ोसी पड़ोसी जो कुछ कर रहे हैं कर रहे हैं। तो इस केस में आप देखिए कि रिंग एक्सपेंशन हो रहा है, वन टू के बीच में रिंग एक्सपेंशन हो रहा है, रिंग एक्सपेंशन हो रहा है और रिंग एक्सपेंशन वन टू के बीच में हो रहा है। कर दीजिए रिंग एक्सपेंड। तो आप क्या करेंगे, बिल्कुल नेचुरल तरीके से रिंग एक्सपेंड करिए, कहीं कोई डरने घबराने की जरूरत आपको नहीं है। इसे देखो ये वन है, घबराओ मत। इसे देखो ये टू था, किसी भी कीमत पर नहीं घबराना है। ये थ्री था, किसी भी हालत में नहीं घबराना है। ये दोनों इलेक्ट्रॉन लेकर के यहाँ चला गया। थोड़ा सा कार्बन को शो करने के लिए मैं ऐसे बना देता हूं। अब देखिए टू पर प्लस चार्ज आ गया, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर हो गए, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर हो गए, जहां कोई परेशानी की जरूरत नहीं है, दो इलेक्ट्रॉन हो गए। तो जो ये था इसके पास तो सेक्सटेट खत्म हो गया, लेकिन यहां सेक्सटेट आ गया। थोड़ा सा इसे सुधार करके लिख लो, ये थर्ड था, ये थ्री था, थ्री, इसे थोड़ा सा सुधार के लिख लो, थोड़ा सा अच्छी तरीके से लिख लो। अगर हम इसे थोड़ा सा सुधार के लिखेंगे तो ये तो सिक्स मेंबर रिंग है ही, जिसमें कहीं कोई परेशानी नहीं है। इसे देखिए one two three four five और सिक्स, दोबारा देख लीजिए वन two three four five और सिक्स। कहीं कोई किसी तरह से दूर से दूर तक परेशानी की ज़रूरत आपको नहीं है। और अगर आपको दिक्कत होती है तो मैं इसे उसी तरीके से लिखता हूँ जिस मैनर में पहले लिखी हुई है, यानी कि इसी मैनर में लिखता हूँ मैं, जहाँ पर कोई भी दिक्कत ना हो आपको। One two three four five six, ये वन है पहले वाला, ये टू है पहले वाला, और ये आपके पास थ्री हो गया पहले वाला। कहीं कोई परेशानी की जरूरत नहीं है। टू पर दोस्तों पॉजिटिव चार्ज बना हुआ है, टू पर पॉजिटिव चार्ज बना हुआ है। अब क्या होगा, यहां से आपने H का इस्तेमाल किया था, अगर हम इसे कैटलिस्ट कहते हैं तो कैटलिस्ट को तो निकल ही जाना चाहिए। ये दो इलेक्ट्रॉन इसे दे देगा, और जब दो इलेक्ट्रॉन इसे दे देगा दोस्तों, तो अगर आप मुझे परमिट करें तो थोड़ा मैं इसे और इजी सा लिख दूं, इस तरीके से लिख दूं, यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाएगा और H plus जो कि कैटलिस्ट की तरह था सेपरेट हो गया। आपको पता है कि कैटलिस्ट सेपरेट हो जाया करता है। क्वेश्चन नंबर वन हो गया। मैं थोड़ा सा रिपीट और कर दूं, ये H two S O four है, H plus release करेगा। लोन पेयर, जो लोन पेयर होता है, जो एक तरह से निठल्ला इलेक्ट्रॉन होता है, निठल्ले इलेक्ट्रॉन हैं, निठल्ले इलेक्ट्रॉन हैं, वो इस पर अटैक करेंगे और इस पर अटैक करेंगे तो ये बनाएंगे। ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज अच्छा नहीं लगता है, पानी निकल जाएगा। यहाँ पर सेक्सटेट डेवलप हो गया। सेक्सटेट अभिशाप है, श्राप है, पड़ोसी इसे दूर करने के लिए दौड़ेगा, पड़ोसी को फिर सेक्सटेट यहाँ पर डेवलप हो गया, पड़ोसी ही सेक्सटेट का शिकार हो गया, और अगर पड़ोसी ही सेक्सटेट का शिकार हो गया फिर तो H plus ही निकलेगा और कुछ नहीं हो सकता। ये रिंग एक्सपैंड हुई है, रिंग का एक्सपांशन हुआ है। क्वेश्चन नंबर वन फिनिश हो गया दोस्तों। तो इस तरीके से श्री बालाजी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री किताब का alcohol ether epoxide चैप्टर का क्वेश्चन नंबर वन फिनिश हो जाता है। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू पर, Shri Balaji book organic chemistry, और इसे देखते हैं। Alcohol phenol epoxide, alcohol ether और epoxide का question number two. Question number two में क्या है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू में दोस्तों कुछ इस तरह का अरेंजमेंट है, कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट है, और इसके बाद दोस्तों ये कुछ इस तरीके से अरेंज हो रखा है, कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट है ऐसा। यहाँ पर दोस्तों OH है और ये आपके पास डबल बॉन्ड है, यहाँ पर दोस्तों H plus है। प्रोडक्ट पूछेगा और क्या करेगा, इसके सिवा इसके बस की बात कुछ है नहीं, प्रोडक्ट पूछने के सिवाय कुछ और है नहीं। देखते हैं, अभी बताया है मैंने आपको, ये लोन पेयर है। लोन पेयर का मतलब क्या होता है? निठल्ले इलेक्ट्रॉन, निठल्ले और कुछ नहीं, निठल्ले इलेक्ट्रॉन लोन पेयर, निठल्ले इलेक्ट्रॉन लोन पेयर और कुछ नहीं। निठल्ले इलेक्ट्रॉनों ने इस H plus पर अटैक कर दिया, और जब निठल्ले इलेक्ट्रॉनों ने इस H plus पर अटैक किया है तो उस केस में यहां पर प्लस आ गया, और अगर यहां पर प्लस आया है तो इस कंडीशन को देखते हुए आप बिल्कुल परेशान मत होइए, ये सिस्टम बनेगा। यहां पर डबल बॉन्ड है, यहां पर डबल बॉन्ड है, इस तरीके से बन गया। यहां पर इथाइल ग्रुप दिया हुआ है, जहां कोई परेशानी की बात नहीं है। ये सिस्टम डेवलप हो गया दोस्तों। अब ऑक्सीजन पर प्लस चार्ज अच्छा कुछ नहीं लग रहा है, दिक्कत हो रही है। अभी इससे पहले क्वेश्चन में भी ऐसा ही था, तो ऑक्सीजन पर प्लस चार्ज अच्छा नहीं है, पानी निकल गया, वाटर का रिमूवल हो गया। यहाँ पर ई टी है, यहाँ पर अब प्लस चार्ज आ गया, ऐसा कुछ है, ऐसा कुछ है, इस तरीके का सिस्टम डेवलप हो जाता है दोस्तों। पानी निकल गया, वाटर का रिमूवल हो गया। अब जरा देखिए कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है। यहाँ पर देखिए, ये जो पॉजिटिव चार्ज है ना, ये पॉजिटिव चार्ज, ये इससे रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है, इससे भी रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है। अब यहाँ पर दोस्तों इथाइल ग्रुप है, तो और दोस्तों क्या यहाँ पर हो सकता है उसको थोड़ा सा सोचना चाहिए, उसके बारे में थोड़ा सा सोचना चाहिए, सोचना पड़ेगा आपको। तो देखते हैं इसके बाद क्या होगा।
रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन है, रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड कर दीजिए, यहां से यहां भेज दीजिए और यहां से यहां भेज दीजिए। मैं थोड़ा सा डायरेक्ट कर रहा हूं, अगर आप मुझे डायरेक्ट करने को परमिट करते हैं तो मैं डायरेक्ट कर रहा हूं। यहां पर आपका इस तरीके से डबल बॉन्ड है, यहां पर ये प्लस चार्ज हो जाता है और दोस्तों अब जरा देखो ये सिस्टम बनकर के तैयार हो जाता है। अगर ये इथाइल ग्रुप यहां पर शिफ्ट हो जाए, इसके बीच में, पड़ोसियों के बीच में वन टू इथाइल शिफ्टिंग हो जाए तो फिर क्या परेशानी आएगी? कोई खास परेशानी आने वाली नहीं है, कोई खास परेशानी आने वाली नहीं है। यहाँ प्लस चार्ज हो जाएगा, यहाँ पर इथाइल हो जाएगा। दोस्तों यहाँ इसे बेनिफिट हो रहा है, क्या है, ये टर्सरी कार्बोकेटायन आ जाएगा और यहाँ पर दोस्तों सेकेंडरी कार्बोकेटायन आ जाएगा। हर काम केमिस्ट्री में, हर काम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हर काम बेनिफिट के लिए होता है। स्टेबिलिटी एंड प्रॉफिट, अगर आप इस दो लेटर को समझ लेते हैं तो पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हो गई। हर चीज का driving force stability and profit है, इसके सिवाय ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कुछ भी नहीं है। मॉलिक्यूल्स स्टेबिलिटी और प्रॉफिट के लिए सब कुछ करते हैं। यहां पर सेकेंडरी था और इथाइल के शिफ्टिंग से टर्सरी हो गया, प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट प्रॉफिट प्रॉफिट। अगर प्रॉफिट हुआ तो ऐसा हो जाएगा। अब दोस्तों देखो फाइनली सेक्सटेट तो ये भी है, इस सेक्सटेट से, इस कोढ़ से, इस अभिशाप से छुटकारा चाहिए। सेक्सटेट कोढ़ होता है, सेक्सटेट अभिशाप होता है, छुटकारा तो सबको चाहिए। तो H plus इससे छुटकारा दिलाएगा, ये यहां से यहां पर दो इलेक्ट्रॉन दे देगा और जब ये यहां से यहां पर दो इलेक्ट्रॉन्स को देगा तो उस केस में दोस्तों क्या होगा, उस केस में कुछ ऐसा बन करके दोस्तों तैयार हो जाएगा। इस तरीके से यहाँ डबल बॉन्ड है, यहाँ डबल बॉन्ड है, यहाँ डबल बॉन्ड लग जाएगा, H plus यहाँ बन जाएगा। दोस्तों यहाँ पर अब ये H plus catalyst हो गया, जिसका इस्तेमाल हुआ था वही बन गया, तो यही तो कैटलिस्ट है। इस तरीके से दोस्तों Shri Balaji organic chemistry alcohol ether epoxide का क्वेश्चन नंबर टू फिनिश हो गया। अब देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है, इसको भी समझने की कोशिश करते हैं। Shri Balaji book organic chemistry का question number three alcohol ether और epoxide चैप्टर का क्या कहता है, उसे भी दोस्तों पूरी तरह से समझने की कोशिश में लग जाते हैं, उसे भी पूरी तरह से समझने की कोशिश में लग जाते हैं कि श्री बालाजी बुक का question number three alcohol ether और epoxide का क्या कहता है। ऐसा कुछ सिस्टम है और इसकी रिएक्शन करा रखी है C H three C O C L से, ऐसा है कुछ। दोस्तों क्या होगा, आप जरा सोचिए क्या हो सकता है, क्या हो सकता है जहां पर निठल्ले इलेक्ट्रॉन हो वहां पर क्या हो सकता है, जरा आप खुद सोच के बताइए। निठल्ला इलेक्ट्रॉन का मतलब सबसे ज्यादा एक्टिव, सबसे ज्यादा रिएक्टिव। तो ये दोस्तों नाइट्रोजन के निठल्ले इलेक्ट्रॉन, नाइट्रोजन के निठल्ले इलेक्ट्रॉन, ये निठल्ले इलेक्ट्रॉन हैं, नाइट्रोजन के निठल्ले इलेक्ट्रॉन हैं, ये यहां पर अटैक कर देंगे क्योंकि इस पर पार्शियल माइनस है, इस पर पार्शियल प्लस है, तो निठल्ले इलेक्ट्रॉन पार्शियल प्लस पर अटैक कर देंगे। और अगर निठल्ले इलेक्ट्रॉनों ने पार्शियल प्लस पर अटैक किया तो फिर क्या होगा, यहां पर N है, यहां पर H है। दोस्तों कुछ नहीं, कुछ इस तरीके से O minus हो गया, यहां पर सी एच थ्री है, यहां पर Cl है, इस पर दोस्तों प्लस चार्ज हो गया, प्लस चार्ज हो गया, प्लस चार्ज हो गया, प्लस चार्ज हो गया। अरे यार निठल्ला इलेक्ट्रॉन गया तो निठल्ले इलेक्ट्रॉन के जाने के बाद प्लस चार्ज होगा ना, ये लोड ये ये इस तरीके से लोन पेयर बॉन्ड पेयर में चेंज हो जाएगा। ये तो एज it is लिखा जाएगा, इसका कोई इस्तेमाल है ही नहीं। ये आपके पास C H two O H और ये आपके पास E T रख दो यार। अरे भाई इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ऑक्सीजन की थ्री पॉइंट फाइव होती है, देख लो। आप कहोगे कि ये लोन पेयर क्यों नहीं काम कर रहा है, उसका भी आंसर देख लो। इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ऑफ ऑक्सीजन थ्री पॉइंट फाइव होती है और इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ऑफ नाइट्रोजन थ्री होती है। ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन को पकड़ने की ताकत ज्यादा होती है, नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन को पकड़ने की ताकत कम होती, पकड़ने की ताकत, इलेक्ट्रॉन को पकड़ करके रखने की ताकत ऑक्सीजन की ज्यादा होती है। वो पकड़ करके रखेगा, अपने निठल्ले इलेक्ट्रॉन को जकड़ करके रखेगा। इसीलिए नाइट्रोजन का निठल्ला इलेक्ट्रॉन जा रहा है अटैक करने के लिए। ये सिस्टम बन गया दोस्तों। जरा समझो, चीजों को फील करो।
ये जो ऑक्सीजन है ना, ये जो ऑक्सीजन है ना, ये ऑक्सीजन अब इंटरनल अटैक करता है, इंटरनल अटैक करता है, इंटरनल अटैक। आपने सुना होगा घर का भेदी लंका ढाए, घर का भेदी लंका ढाए। तो ये इंटरनल अटैक है, इंटरनल अटैक है। इंटरनल अटैक तो दुनिया का सबसे फास्ट अटैक है, इंटरनल अटैक तो सबसे ज्यादा इफेक्टिव है, इससे ज्यादा इफेक्टिव कुछ नहीं है। जो आमतौर पर नहीं हो सकता है वो इंटरनल अटैक से हो जाता है। ये अब लीविंग ग्रुप है, ये लीविंग ग्रुप है, इसे तो छोड़ के जाना ही है, इसे तो वनवास में जाना ही है। अब तो ये वन में जाएगा, वनवास में जाएगा, इसे जाना ही है। क्यों? क्योंकि इंटरनल अटैक हो रहा है, इसीलिए जाएगा। एक्सटर्नल से हो सकता है ना जाता, लेकिन इंटरनल से जरूर जाएगा। इसे छोड़ करके घर जाना पड़ेगा, वनवास जाना पड़ेगा, घर छोड़कर। किसका? अपना घर छोड़कर जाना ही पड़ेगा, अपना घर छोड़कर जाना ही पड़ेगा। कोई रास्ता है नहीं इसके पास, अपना घर छोड़ करके वनवास में जाना ही पड़ेगा, कोई रास्ता है नहीं इसके पास। तो भेज दो इसे, लीविंग ग्रुप को भेज दो, leaving group L G, leaving group, leaving group L G, leaving group है, इसे घर छोड़ करके अब जाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये इंटरनल अटैक कर रहा है। करवा दो ना यार इंटरनल अटैक, घर छोड़ करके चला गया, क्या दिक्कत है? ये तो घर घर की कहानी है। यहां पर दोस्तों ये C H two O H as it is है, इसका कोई इस्तेमाल ही नहीं हुआ, E T as it is है, यहां पर N है, यहां पर H plus है दोस्तों, यहां पर C double bond O हो गया, यहां पर सी एच थ्री है, Cl घर छोड़ करके चला गया। ये लीविंग ग्रुप है, इसे तो जाना ही था। ये H अब इस पॉजिटिव को खत्म करने के लिए H, और ये H जब छोड़ करके चला जाएगा तो ये H और Cl मिल करके H C L बना देंगे और फाइनल प्रोडक्ट कुछ इस तरीके से दोस्तों बन जाएगा।
फाइनल प्रोडक्ट कुछ इस तरीके से दोस्तों बन जाएगा। यहां पर N है, यहां पर प्लस चार खत्म, क्योंकि H चला गया इसीलिए प्लस चार खत्म। यहां पर दोस्तों C O C H three आ गया। ये पूरी मैकेनिज्म है, हर जगह काम आएगी। Internal attack, internal attack, internal attack सबसे ज़्यादा इफेक्टिव। इस तरीके से दोस्तों Balaji book organic chemistry alcohol ether epoxide का question number three finish. Question number four पर चलते हैं दोस्तों, देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है। इस क्वेश्चन नंबर फोर को भी देख लेते हैं, इस क्वेश्चन नंबर फोर को भी देख लेते हैं। ये क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है दोस्तों। Question number four, question number four क्या कहता है? Predict the product. दोस्तों एक होता है L I A L H four. समझो समझो बातों को, समझो समझो बातों को समझो। एक होता है N A B H four. दोस्तों इसे आप L I plus लिखो और A L H four minus लिखो, ऐसा लिख लो ना दोस्तों। इसे आप एन ए प्लस लिखो और बी एच फोर माइनस लिखो। इसका नाम सोडियम बोरॉन हाइड्राइड है दोस्तों, हाइड्राइड एस बी एच, और इसका नाम है दोस्तों लिथियम एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड दोस्तों एल ए एच। अब दोस्तों जरा समझो बातों को, ये एल है, यहां पर H है, यहां पर दोस्तों H है, यहां पर दोस्तों H है, यहां पर दोस्तों H है, यहां पर Li plus है, यहां पर माइनस है। ये वन एस का इस्तेमाल करता है, ये थ्री पी का इस्तेमाल करता है, थ्री पी का। हस्बैंड एक फुट का, ये हस्बैंड है, हस्बैंड वन फिट, ये वाइफ है, वाइफ, इसकी हाइट थ्री फीट है। जबरदस्त मिसमैचिंग है। ये वीक बॉन्ड होगा, वीक बॉन्ड होगा, थोड़ा सा मौका मिलते ही टूट जाएगा, इजी ब्रेकिंग होगी।
इजी ब्रेकिंग होगी, थोड़ा मौका मिलते ही टूट जाएगा ये। यहां पर चलिए Na plus B H H H और H, ये वन एस है, ये टू पी इस्तेमाल करता है। हस्बैंड हस्बैंड एक फुट का है, वाइफ दो फुट की है। कंपैरेटिवली स्ट्रांग बॉन्ड है, मजबूत बॉन्ड है, जल्दी से नहीं टूटेगा। इसमें तो तीन एक दो एक, तो एक मजबूत बॉन्ड है, ये वीक बॉन्ड है, ये डिफिकल्ट ब्रेकिंग है, डिफिकल्ट ब्रेकिंग है, आसानी से नहीं टूटता है। ये बॉन्ड आसानी से टूटने वाला नहीं है, ये आसानी से टूटेगा, ये बहुत इजीली टूट करके बहुत आसानी से टूटेगा और H minus बनाएगा, इजीली बनेगा, बहुत ही इजीली बनेगा, इजीली फॉर्मेशन या इजी फॉर्मेशन होगा, बहुत इजी आसानी से बनेगा। इसमें डिफिकल्टी होगी अगर इसके बनने का रेट are one है, ये आसानी से नहीं टूटेगा। इसके बनने का रेट अगर are to है तो are to less होगा आर वन से, इसका लेस रेट, इसका मोर रेट, इसका रेट लेस होगा, इसका रेट मोर होगा। इसका मतलब है ये ये वीक रिड्यूसिंग एजेंट है, वीक रिड्यूसिंग एजेंट है। अरे भैया H minus कम देता है और ये स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है, क्योंकि रिड्यूसिंग एजेंट क्या करता है, रिड्यूसिंग एजेंट H minus देता है। ये वीक है, रिड्यूसिंग एजेंट वीक, सॉरी ये बॉन्ड वीक है, तो जल्दी से H minus बन गया, यानी रिड्यूसिंग एजेंट स्ट्रांग हो गया। ये स्ट्रांग बॉन्ड है, जल्दी से H minus नहीं बनेगा तो रिड्यूसिंग एजेंट वीक हो गया। तो ये वीक रिड्यूसिंग एजेंट आ गया, ये वीक रिड्यूसिंग एजेंट आ गया, और ये दोस्तों स्ट्रांग रिड्यूसिंग एजेंट आ गया, स्ट्रांग रिड्यूसिंग एजेंट आ गया। एक वीक है, दूसरा स्ट्रांग है। इसको याद रखिएगा, अच्छी तरीके से याद रखिएगा। जो N A B H four है ये केवल तीन चीजें हैं जिनका रिडक्शन करता है, केवल तीन बस।
केवल तीन बस। कौन कौन से तीन है जिनका रिडक्शन करता है? एक है एल्डिहाइड, एक है ketone और एक है acid chloride. ये केवल तीन के लिए बना है, केवल तीन का रिडक्शन करता है। और ये एनी ग्रुप, किसी भी ग्रुप का रिडक्शन कर देता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो फिर दोबारा सुन लीजिए, अच्छी तरीके से अपने दिमाग में भरिए। जो L I A L H four है, lithium aluminium hydride, वो स्ट्रांग है, किसी का भी रिडक्शन करता है। जो N A B H four है वो वीक है, केवल तीन का रिडक्शन करता है, एल्डिहाइड, ketone और acid chloride. दिमाग में फिट कर लीजिए क्वेश्चंस को करने के लिए। अब चलते हैं Shri Balaji book organic chemistry question number four, aldehyde sorry alcohol ether और epoxide चैप्टर का नाम है। तो दोस्तों चलिए देखते हैं इस चैप्टर में जो क्वेश्चन नंबर फोर है उसको हम कैसे करेंगे। डिस्क्रिप्शन में इस बुक का लिंक है। देखते हैं दोस्तों, यहां पर ये वाला ग्रुप है, ये यहां पर सी ओ है, ये तो ketone हो गया। यहां पर C double bond O O H है, ओ सी एच थ्री है, ये ester हो गया। यहां पर दोस्तों एल्डिहाइड है, ये एल्डिहाइड हो गया। और इसकी रिएक्शन किससे करा रहे हैं? L I A L H four से, L I A L H four से। ये स्ट्रॉन्ग है, इसके पास बहुत ज्यादा पावरफुल है, मोस्ट पावरफुल, पावरफुल है ये, कोई दिक्कत नहीं है। Any group can be reduced, any group can be reduced, कोई दिक्कत है ही नहीं। इसका भी रिडक्शन करेगा, इसका भी करेगा, इसका भी करेगा, तीनों का करेगा। परेशानी से दूर रहो, यहां OH लगा दो, परेशानी से दूर रहो, यहां OH लगा दो, परेशानी से दूर रहो, यहां पर OH लगा दो, खत्म बात, क्वेश्चन हो गया। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव पर कि क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या होना है। Question number five, Shri Balaji organic chemistry, ये आपके पास क्वेश्चन नंबर फाइव है। यहां पर दोस्तों हाँ सेम है, ये सेम है, एज it is है, कोई चेंज है ही नहीं, बिल्कुल एग्जैक्ट है।
यही क्वेश्चन है। तो इसी को हम, मैं क्यों एक्स्ट्रा लिखूं, इसी को अगर हम N A B H four से करें, ये तो वीक है भाई, ये तो केवल तीन को छेड़ता है, चौथे को छेड़ने की हिम्मत नहीं है। ये एल्डिहाइड को छेड़ता है, ये ketone को छेड़ता है, ये acid chloride को छेड़ता है, केवल तीन को छेड़ता है, बाकी की हिम्मत नहीं है। केवल तीन, ओनली थ्री को छेड़ता है, ओनली थ्री। इसके बाद इसकी हिम्मत ही नहीं किसी को छेड़ने की, नहीं छेड़ सकता। तो इस एल्डिहाइड को छेड़ेगा, इस ketone को छेड़ेगा, इसको छेड़ने की औकात इसकी नहीं है। तो क्या प्रोडक्ट बनेगा? ये तो एज it is रहेगा, इसको छेड़ने की हिम्मत इसके पास थी नहीं, इसको छेड़ने की हिम्मत इसके पास थी नहीं। यहां पर C H two O H बन गया, बात खत्म। ये क्वेश्चन नंबर फोर, ये क्वेश्चन नंबर फाइव। चलते हैं दोस्तों question number six, Shri Balaji organic chemistry book, chapter है alcohol ether epoxide. Shri Balaji book का alcohol ether epoxide, question number six. दोस्तों यहां पर रिंग है, एरोमेटिक रिंग है, बेंजीन रिंग है। यहां पर C double bond O और C H three, C double bond O और H acid है दोस्तों। इसकी रिएक्शन कराई गई C H three O H से, I think यही है। और यहां पर अठारह का इस्तेमाल हुआ, ऑक्सीजन अठारह का इस्तेमाल हुआ। ये रहा निठल्ला इलेक्ट्रॉन, ये निठल्ले इलेक्ट्रॉन हैं, निठल्ले इलेक्ट्रॉन माइनस प्लस, निठल्ले इलेक्ट्रॉनों का काम है अटैक कर देना। निठल्ले इलेक्ट्रॉन चुप नहीं बैठते, निठल्ले इलेक्ट्रॉन अटैक करते हैं। निठल्ले इलेक्ट्रॉन ने अटैक कर दिया। जब निठल्ले इलेक्ट्रॉन ने अटैक कर दिया तो कहीं कोई परेशानी नहीं है। निठल्ले इलेक्ट्रॉन ने अटैक कर दिया, कहीं कोई परेशानी नहीं है। ये आपका सी ओ माइनस, यहां पर ओ एच, यहां पर ओ एच और सी एच थ्री।
इस पर प्लस चार्ज हो गया दोस्तों, plus charge, plus charge, plus charge और प्लस चार्ज, कहीं कोई परेशानी नहीं है। ये आसपास न्यूक्लियोफाइल है, ये इंटरनल अटैक करेगा, इंटरनल अटैक करेगा। मेरे दोस्तों इंटरनल अटैक बहुत बुरा होता है। घर का भेदी लंका ढाए, ये आपने सुना होगा, घर का भेदी लंका ढाए, तो ये इंटरनल अटैक है, इंटरनल अटैक करेगा। और जब ये इंटरनल अटैक करेगा तो इसे लीविंग ग्रुप की तरह निकलना पड़ेगा, घर छोड़ना पड़ेगा, घर छोड़ना पड़ेगा, इसे तो घर छोड़ना पड़ेगा। और इसका एक ही दोस्त है, ये दोस्ती निभाएगा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन इसे दे देगा और यहां पर ये benzene ring C double bond O O C H three, ये अठारह है, यही तो है ना अठारह, और प्लस बन जाएगा दोस्तों ओ एच और H, H two O, ये बनकर के तैयार हो जाएगा दोस्तों। ये ऑक्सीजन अठारह इसमें रहेगा, ये ester होगा। इसी रिएक्शन को एस्ट्रीफिकेशन रिएक्शन कहा जाता है। Question number six, Shri Balaji book, organic chemistry, alcohol ether epoxide का हो गया। सेवन पर चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है। श्री बालाजी बुक चैप्टर है alcohol ether और epoxide, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सेवन भी ही है, सेवन में कुछ अलग है ही नहीं। C double bond O O H है दोस्तों, C double bond O O H है दोस्तों। यहां पर दोस्तों सी एच टू और यहां पर दोस्तों O है, H है, यहां पर दोस्तों सी एच टू ओ है, H है। ये लोन पेयर है दोस्तों, ये लोन पेयर है। लोन पेयर का मतलब निठल्ले इलेक्ट्रॉन बता ही दिया है मैंने। लोन पेयर का मतलब निठल्ले इलेक्ट्रॉन, ये शायद अठारह अठारह होगा, कुछ ऐसा होगा। लोन पेयर का मतलब निठल्ले इलेक्ट्रॉन बता ही चुका हूं मैं आपको। अब तो आपको कोई दिक्कत है ही नहीं, दूर से दूर तक कोई दिक्कत नहीं है, दूर से दूर तक कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर सी एच टू, यहां पर सी एच टू, बात खत्म हो गई।
अब चलते हैं दोस्तों question number eight, Shri Balaji book organic chemistry, alcohol ether और epoxide पर। Shri Balaji organic chemistry, ether alcohol epoxide, question number eight. देखते हैं दोस्तों ये क्या कहता है। मोस्ट इजिली जो ऑक्सीडाइज हो जाए। दोस्तों मेरी बातों को ध्यान रखिए, ये मास्टर ट्रिक है, शुक्लाज मास्टर ट्रिक। देखिए क्या है, अल्कोहलिक हाइड्रोजन की OH में चेंज होने की टेंडेंसी होती है। अल्कोहलिक हाइड्रोजन की OH में चेंज होने की टेंडेंसी होती है। Alcoholic H has a tendency to change into the O H। याद रखिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अल्कोहलिक, ये अल्कोहलिक क्या है दोस्तों? ये alcohol ग्रुप है, alcohol, ये अल्कोहलिक कार्बन है दोस्तों, ये अल्कोहलिक हाइड्रोजन है दोस्तों, और ये अल्कोहलिक हाइड्रोजन है दोस्तों। ऐसा सिस्टम है। इसकी टेंडेंसी है OH में बदल जाने की, इसकी टेंडेंसी है OH में बदल जाने की, तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ही ऑक्सीजन मिलेगी ये OH में बदल जाएगा, जैसे ही ऑक्सीजन मिलेगी ये OH में बदल जाएगा। एक कार्बन पर दो OH नहीं रहते हैं, एक म्यान में दो तलवार नहीं रहती हैं। तो यहां से वाटर निकल जाएगा और बनेगा R C double bond O H. जैसे इसकी टेंडेंसी चेंज होने की थी वैसे इसकी भी है, तो फिर ये चेंज हो जाएगा और बनेगा OH। अल्कोहलिक H की OH में बदलने की टेंडेंसी होती है, बिल्कुल याद रखिए। दूसरी एक शुक्लाज मास्टर ट्रिक ये है ऑक्सीडेशन के लिए। दूसरी शुक्लाज मास्टर ट्रिक और भी ध्यान दे लीजिए क्या है, Carbonyl H O H में बदलने की टेंडेंसी रखता है। H bonded to carbonyl group has a tendency to change into the O H। अरे कार्बोनिल H था, ये O H में बदल गया। ये शुक्ला मास्टर ट्रिक बिल्कुल पक्का कर लीजिए। तो अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट कैसे होता है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट पर चलते हैं कि क्वेश्चन नंबर एट कैसे होगा। क्वेश्चन नंबर एट पर चलते हैं, देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट कैसे होगा। अरे दोस्तों ये H है, ये OH है, ये सी एच थ्री है, क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है? अल्कोहलिक H change हो जाएगा OH में। दोस्तों क्यों परेशान हो रहे हो? अल्कोहलिक H change हो जाएगा OH में, क्यों परेशान हो रहे हो? लो बन गया, अल्कोहलिक H OH में चेंज हो गया, खत्म। श्री बालाजी बुक का ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का क्वेश्चन नंबर एट, चैप्टर का नाम है alcohol ether और epoxide, फिनिश हो गया। अब चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन पर। श्री बालाजी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का question number nine alcohol ether और epoxide में क्या कहता है उसे भी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में दोस्तों ये कुछ इस तरीके से पेंटागन है, मैं हेक्सा बना रहा था, पेंटा है, यहां पर OH है दोस्तों, इसके बाद यहां पर दोस्तों C double bond O H है। इसमें क्या डाला, क्यों परेशान हो रहे हो, बता दो क्या डाला। Acidic K two C R two O seven डाला, acidic K two C R two O seven डाला। परेशान मत हो, K two C R two O seven plus four H two S O four, ये बनाता क्या है, K two S O four plus C R two S O four whole thrice plus four H two O plus three O. क्या है, अल्कोहलिक H O H में बदल जाएगा, अल्कोहलिक H O H में बदल जाएगा। क्या है, अल्कोहलिक H O H में बदल जाएगा। क्या है, अल्कोहलिक H O H में बदल जाएगा। बिल्कुल घबराओ मत, अल्कोहलिक H O H में बदल गया, बदल दो। अल्कोहलिक H O H में बदल गया, बदल दो। एक कार्बन पर दो OH नहीं रहते, एक म्यान में दो तलवार नहीं रहती। निकाल दो पानी को, यहां से पानी निकाल दो, वाटर रिमूव कर दो, H two O। दोस्तों क्या हुआ, क्या बना? ये कुछ बना, ये कुछ हुआ ऐसा, ये कुछ बना, ये कुछ हुआ ऐसा। अब क्या होगा, जरा ध्यान दीजिए, मैंने आपको पहले पढ़ा रखा है, कुछ छोड़ा तो है नहीं मैंने। यहां पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, तो जब यहां पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी तो बॉन्ड बनेगा फॉर्मेशन, तो फिर ब्रेकिंग, तो फिर फॉर्मेशन, तो फिर ब्रेकिंग, ऐसा सिस्टम आएगा। तो फिर फॉर्मेशन, तो फिर ब्रेकिंग। बताया था मैंने इसे। यहां पर ये एक ट्रांजिशन स्टेट बनेगा, और इस तरीके से जब ट्रांजिशन स्टेट बनेगा दोस्तों, तो जरा समझिए आप कि इस ट्रांजिशन स्टेट के बाद क्या होगा। इस मैकेनिज्म को मैं बहुत बार बता चुका हूं, ट्रांजिशन स्टेट वाली मैकेनिज्म को, breaking, formation, B F B F B F B F B F, B then F, B then F, B F B F B F, बहुत बार बी एफ बता चुका हूं, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं कोई परेशानी नहीं है दोस्तों। यहां पर बॉन्ड बनाना है, बना दो, बना दो, ये बॉन्ड बना दिया। यहां F तो यहां B, तोड़ दिया, तो यहां पर F बना दिया, तो यहां पर B तोड़ दिया, तोड़ दिया, तोड़ दिया, तोड़ दिया, तो यहां पर C double bond O, यहां पर तोड़ा, यहां पर बनाया C O two separate, C O two separate, इसका मतलब ये डीकार्बोक्सिलेशन हो गया, removal of C O two, removal of C O two, decarboxylation हो गया। अब तो कुछ है ही नहीं, कोई परेशानी ही नहीं है, कोई मुसीबत ही नहीं है। टॉटामेराइजेशन दोस्तों, टॉटामेराइजेशन, टॉटामेराइजेशन कर दो, वन टू थ्री, वन से थ्री पर पहुंचा दो, कोई दिक्कत नहीं बची, टॉटामेराइज होकर बन गया। इस तरीके से दोस्तों question number nine Shri Balaji book का ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का alcohol ether epoxide का फिनिश हो गया। अब देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है श्री बालाजी बुक का ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का alcohol ether और epoxide का क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है, और देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर टेन हमें कहाँ ले जाएगा। यहाँ पर एच बी आर के साथ सबसे आसानी से कौन रिएक्शन करता है? ये alcohol गिवन है दोस्तों, ये alcohol गिवन है दोस्तों, ये alcohol है। एच बी आर क्या करेगा भाई, ये एच बी आर इस तरीके से टूटेगा, H plus में बी आर माइनस में, और क्या होगा, यहां पर लोन पेयर है, लोन पेयर का मतलब निठल्ले इलेक्ट्रॉन, लोन पेयर का मतलब निठल्ले इलेक्ट्रॉन जा करके अटैक कर देंगे कुछ इस तरीके से, H और H, हाँ जबरदस्त अटैक, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर प्लस चार्ज, प्लस चार्ज जैसे ही आया, ये बड़ा अच्छा एलजी बन गया, बहुत अच्छा एलजी बन गया, कहीं कोई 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 दिक्कत नहीं है। Good L G, good L G, good L G, good L G, good L G बन गया, और गुड एलजी बन गया तो आर प्लस और एच टू ओ बन गया। ये कार्बोकैटायन, सब कुछ डिपेंड है स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन पर। Everything depends, everything depends on stability of carbocation. सब कुछ कार्बोकैटायन स्टेबिलिटी पर डिपेंड कर रहा है। अगर स्टेबिलिटी कार्बोकैटायन की ज्यादा है तो रिएक्शन अच्छी होगी, अगर स्टेबिलिटी ज्यादा नहीं है तो रिएक्शन बेकार होगी। तो सब कुछ पर डिपेंड करता है। बी आर माइनस न्यूक्लियोफाइल है, ये अटैक कर देगा, आर बी आर बना देगा। तो दोस्तों टर्सरी कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा, फिर सेकेंडरी कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी, फिर प्राइमरी कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी, ये स्टेबिलिटी का ऑर्डर होता है। तो अब देखते हैं कि क्या कहानी है दोस्तों। अगर आप इसे अच्छी तरीके से ऑब्जर्व करो तो यहाँ पर ये टर्सरी है, टर्सरी बनाएगा, ये टर्सरी बनाएगा जिसमें कहीं से कहीं तक कोई दिक्कत नहीं है, ये टर्सरी बनाएगा। अगर टर्सरी कार्बोकैटायन बन गया तो इसकी स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा, मोस्ट स्टेबल हो गया, और अगर मोस्ट स्टेबल हो गया तो इसका मतलब सबसे अच्छी रिएक्शन यही देगा। इस तरीके से दोस्तों श्री बालाजी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का alcohol, ether और epoxide का क्वेश्चन नंबर टेन तक मैंने फिनिश कर दिया। Thank you very much, thanks a lot.